हेलो फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज के रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं कि अपकमिंग full moon आप लोगों के रिश्ते में क्या अनएक्सपेक्टेड चेंजेस और हैप्पीएस्ट चेंजेस लाने वाला है। रीडिंग फ्रेंड्स टाइमलेस है, जनरल है, कलेक्टिव है। Without much further ado let's get started. Please universe बताएँ अपकमिंग full moon पर मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स की एनर्जीज कैसी रहने वाली है। ओम गौरी शंकराय नमः। फ्रेंड्स पॉजिटिव एनर्जीज को एक्सचेंज करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। वाओ, मेरे व्यूअर्स इस बार काफ़ी बैलेंस्ड रहेंगे, पॉजिटिव रहेंगे, होपफुल रहेंगे। डिवाइन के साथ कनेक्टिविटी उनकी काफ़ी अच्छी रहेगी। हो सकता है मेरे काफ़ी व्यूअर्स इस full moon पर कोई रिचुअल कराएँ, हीलिंग कराएँ अपने कनेक्शन की, एंड काफ़ी होपफुल रहें कि अब आगे जो भी होगा बहुत ही बेहतरीन होगा। ऐसा भी लग रहा है कि मेरे बहुत सारे व्यूअर्स को या तो जब वो रीडिंग देख रहे हैं ऑलरेडी अपने पर्सन से कांटेक्ट रिसीव हो सक हो चुका है, प्रपोजल रिसीव हो चुका है, एक न्यू साइकिल रोमांटिक उन दोनों के बीच में शुरू हो चुका है, या फिर आप लोग इस कनेक्शन की नई शुरुआत के लिए रिचुअल करा रहे हैं और अनएक्सपेक्टेडली एकदम से full moon के ड्यूरिंग या full moon के आसपास या फिर full moon पर ही या फिर full moon के जस्ट आफ्टर आपके पर्सन आपके लिए ओवर इमोशनल होकर आपको अप्रोच कर सकते हैं। इस थिंग के लिए आप क्वाइट कॉन्फिडेंट हो। ऐसा लग रहा है इस कनेक्शन को लेकर इस full moon पर आप एक बड़ा फैसला लेने वाले हो, आर या पार का फैसला। मेरे कुछ व्यूअर्स ने तो हो सकता है you know एक संकल्प किया हो कि अगर इस full moon तक ये आ गए तो ठीक, अदरवाइज मुझे अपने लाइफ में इनको रखना ही नहीं है। हो सकता है आपने डिवाइन से कोई you know होता है ना समटाइम हम डिवाइन को कहते हैं कि अगर ये हमारी किस्मत में है तो full moon तक इनकी तरफ से कोई ऑफर आएगा, और अगर कोई नहीं आएगा तो हम समझ जाएँगे कि इनके साथ हमारा कुछ नहीं है। हो सकता है किसी ने कुछ ऐसा भी प्रण लिया हो, वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ओवरऑल फ्रेंड्स आप काफ़ी बैलेंस्ड हो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए भी रेडी हो, और अगर आपके पर्सन आपको कुछ नहीं सर्व कर पाते हैं तो किसी और अच्छे ऑफर के लिए भी आप लोग होपफुल हो।
अब हम चेक कर रहे हैं full moon पर आपके पर्सन की एनर्जीज कैसी रहेंगी। ये पर्सन बहुत ही स्टक रहेंगे। ये पर्सन करियर में बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब फील करेंगे। इन्हें ऐसा लगेगा कि इनकी लाइफ एक जगह रुक गई है, ना करियर में कुछ अच्छा हो पा रहा है और ना ही रिलेशनशिप्स में। तो ये person totally sad, disappointed, alone और हार्ट ब्रोकन फील करने वाले हैं। ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोगों की तरफ से इन्हें हाल फिलहाल में डिसेप्शन रिसीव होने वाला है, जिसकी वजह से ये पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान रहने वाले हैं। वैसी एनर्जीज काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आपके लिए मैं बात करूं तो टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं। full moon पर ये आपके साथ रीयूनियन और वेडिंग चाह रहे हैं। आपकी फैमिली से या अपनी फैमिली से आप दोनों के रिश्ते के बारे में बात करना चाह रहे हैं। आप दोनों के रिश्ते के लिए प्रेयर्स और मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं। आपको काफ़ी ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं एंड चाहकर भी इस रिश्ते से वो मूव ऑन क्यों नहीं कर पा रहे, इन चीज़ों की डेप्थ को समझ पा रहे हैं कि ये रिश्ता जो है ना बाकी रिश्तों से काफ़ी अलग है। आप बाकी लोगों से काफ़ी अलग हो, आप इन्हें काफ़ी प्रायोरिटी देते हो एंड you know आप इनसे जैसा प्यार करते हो, जैसा इनके साथ व्यवहार करते हो, वैसे तो उनकी लाइफ में हो सकता है कई लोग हैं, बट स्टिल उतना उतना कोई नहीं कर सकता इनके लिए, वो चीज़ ही अच्छे से समझ रहे हैं। अगर मैं नंबर और डेट्स की बात करूं फ्रेंड्स तो four twenty two, thirteen thirty one, one nineteen, twenty eight ten, seven sixteen twenty five, eight seventeen twenty six, two eleven twenty nine twenty, five fourteen twenty three. बहुत सारे नंबर और डेट्स ऑलरेडी यहाँ पर हैं। हो सकता है ये आपके लिए, आपके पार्टनर्स के लिए या आप दोनों के रिश्ते के लिए इम्पॉर्टेंट हो। अगर मैं जोडियक्स की बात करूं तो Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Pisces and Scorpio की एनर्जीज काफ़ी प्रोमिनेंट है। तो फ्रेंड्स, जहां पर आप बहुत होपफुल हो किसी पॉजिटिव चेंज के लिए, वहीं आपके पर्सन बहुत स्टक फील कर रहे हैं, लेकिन स्टिल ये दुआओं में आपको मांग रहे हैं। रेस्ट इनकी लाइफ में अगर मैं पर्सनली बात करूं तो करियर को लेकर, फैमिली को लेकर, लव एंड रिलेशनशिप को लेकर टोटली सिर्फ और सिर्फ परेशानियां हैं। इनका एक कार्ड आपकी तरफ पॉजिटिव आया है, दूसरा भी पॉजिटिव आया है और तीसरा जो आया है वो प्रेयर्स और मैनिफेस्टेशन का आया है। तो ओवरऑल ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन को अपने जो भी बुरे कर्मास इन्होंने किए थे आपको लेकर, जहाँ जहाँ इन्होंने आपका दिल दुखाया है, आपको हर्ट किया है, धोखा दिया है, वहाँ वहाँ इनको इनके कर्मा के रिजल्ट्स भर भर के मिल रहे हैं।
ये वैसे ही लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हैं जो इन्हें बार बार धोखा देकर छोड़ रहे हैं। तो अब ये पर्सन अगेन आपकी लाइफ में वापस लौट कर आना चाहते हैं, रिकन्सिलिएशन चाहते हैं। तो आप में से full moon पे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे लोगों के एक्स उनकी लाइफ में वापस आ सकते हैं। हो सकता है आप वेट कर रहे हो आप में से कुछ लोग किसी नए प्रपोजल का और वापस आ जाएं आपके एक्स, ऐसे चांसेस बहुत स्ट्रांग हैं। आइए मूनोलॉजी डेक से ही हम चेक करते हैं full moon के बारे में। ये full moon आपके लाइफ में, लव एंड रिलेशनशिप में कौन सा अनएक्सपेक्टेड गुड चेंज लेकर आने वाला है। ओम गौरी शंकराय नमः। Believe in the impossible. कुछ ऐसा होने वाला है जो आपको इम्पॉसिबल लग रहा है बट एकदम से निकल कर आएगा आपके लिए। बैलेंस, स्पिरिचुअलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी, जो कि ऑलरेडी मैंने बोला कि बहुत सारे लोग हीलिंग वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रांगली कैच करेंगे, तो आप लोगों का रिश्ता काफ़ी स्ट्रांगली हील होगा एंड वहीं आप लोग अपनी लाइफ में क्वाइट बैलेंस्ड फील करेंगे। वर्क थ्रू your fears. अगर अभी तक आप इस कनेक्शन से मूव ऑन नहीं हो पाते थे या इस कनेक्शन के लिए कोई एक्शन नहीं ले पाते थे, तो अब, अब आपके अंदर एक अलग सा ही कॉन्फिडेंस जोन आप महसूस करोगे एंड वो एक्शंस भी लोगे और इस कनेक्शन से अगर आपको लगता है मूव ऑन करने की ज़रूरत है तो मूव ऑन भी करोगे। Don't let your past hold, hold you back. हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने ठान रखा हो कि अब एक्स को तो किसी भी कॉस्ट पर एक्सेप्ट नहीं करना। वही एनर्जीज आ रही है। Nothing is set in stone. ऐसा लग रहा है अगेन कुछ ऐसा होने वाला है जो आप लोगों को लग रहा है इम्पॉसिबल है, बट वो होगा। अ फियरी क्लाइमैक्स अप्रोचेस। कोई क्लाइमैक्स आ रहा है आपकी लव स्टोरी में। The energy is in gaining momentum. तो 110% इस full moon पर एनर्जीज गेन हो रही हैं। आपके पर्सन को आपकी वैल्यू, आपकी वर्थ समझ में आ रही है। आप पहले से काफ़ी काफ़ी कॉन्फिडेंट हो, लाइफ में सब कुछ करने के लिए रेडी हो एंड वहीं आपके पर्सन आपको अगेन इम्प्रेस करने की कोशिश करेंगे, आपकी लाइफ में दोबारा एंटर ही लेंगे एंड कॉन्फिडेंटली इस बार आएंगे और खुल के सारी बात करेंगे। स्टिल हम चेक करते हैं full moon पे, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स की लाइफ में क्या होने वाला है। बार बार आ रहा है believe in the impossible, believe in the impossible. क्या है वो इम्पॉसिबल जो होने वाला है? Let's check. Four of pentacles, Two of Pentacles and Nine of Cups. कोई आपकी विश, कोई आपकी विश एकदम से फुलफिल होने वाली है अनएक्सपेक्टेडली। एक ऐसी विश जिसके पूरे होने का you know विश्वास ही अब आपको नहीं है। आपको लगता है कि यार ये ख्वाब तो मैंने देखा था लेकिन अब ये कभी नहीं पूरा हो पाएगा, लेकिन अनएक्सपेक्टेडली आपकी वो विश पूरी होती हुई दिखाई देती है। आप में से कुछ लोगों की लाइफ में बैलेंस आता हुआ दिखाई देता है और आपकी मैनेजमेंट पावर काफ़ी इंक्रीज होती हुई दिखाई देती है। अगर आप में से कुछ लोग ऐसी एनर्जीज में रहते हो, हमेशा रोना धोना, ओवर सेंसिटिव हो जाना, इमोशनल हो जाना, तो उस साइड को भी आप बैलेंस करोगे। अब आप प्रैक्टिकल एस्पेक्ट अपने अंदर ज़्यादा देखोगे, महसूस करोगे। आप में से वही कुछ लोग करियर को लेकर बहुत पॉजिटिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं एंड आपका करियर भी काफ़ी ग्रोथ की तरफ अग्रसर होता हुआ दिखाई देता है। अब हम चेक करते हैं कि आपके पर्सन की तरफ से full moon पर क्या होने वाला है। आपके पर्सन का इमीडिएट एक्शन क्या हो सकता है full moon के अराउंड। क्वीन ऑफ वैंड्स, ऐसा लग रहा है ये आपके लिए ऑब्सेस्ड हो रहे हैं। नाइट ऑफ पेंटिकल्स आपके लिए फटाफट से एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लेना चाहते हैं। स्ट्रेंथ, ओके, तो जिस एक्शन को ये नहीं ले पा रहे थे, डर रहे थे, घबरा रहे थे, वो स्ट्रेंथ, वो स्ट्रेंथ इनके अंदर full moon पर आती हुई दिखाई देती है because energy जो है वो गेनिंग मोमेंटम में है। तो अब ये पर्सन बिना डरे हुए आपके लिए सॉलिड एक्शन लेने वाले हैं। अगर मैं चेक करूं कि मेरे व्यूअर्स के लिए उनके पार्टनर्स के मैसेजेस क्या हैं full moon पर, तो अंडरस्टैंडिंग का मैसेज है, our true love is born from understanding. Best friend का मैसेज है, you are my best friend ever. And magic का हैपन है, magic happens when we are together. और वैसे भी यहाँ कार्ड भी मैजिशियन का आया है। One, you are the one for me, I have never been so sure of anything in my life. Tickle, when tickle fight turns into a kiss. तो इस full moon पे आप में से कुछ लोगों के झगड़े खत्म होकर रिकन्सिलिएशन होगा, कुछ लोगों की लाइफ में एकदम से कोई नया पर्सन आएगा एंड कुछ लोगों का बेस्ट फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंडशिप का जो रिश्ता है वो कन्वर्ट होकर रिलेशनशिप में जाएगा। उसके चांसेस बहुत स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं। Thank you so much for watching friends, may God bless you, take care. For more clarity जिसमें सिर्फ आपकी और आपके पर्सन की बात हो, you can book your personal paid readings too, जिसकी डिटेल्स सिर्फ एंड सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Have a lovely day, take care.